श्रीगंगानगर के श्रीकरणपुर में 5 जनवरी को विधानसभा चुनाव होना है। इस विधानसभा चुनाव के प्रचार बंद होने में मात्र चंद घंटे बाकी बचे हैं। चुनाव प्रचार बुधवार शाम पाँच बजे बंद हो जाएगा। इसी चुनाव को लेकर तीनों राष्ट्रीय पार्टियाँ भाजपा, कांग्रेस और आम आदमी पार्टी ने चुनाव प्रचार में अपनी पूरी ताकत झोंक दी है। आपको बता दें कि भाजपा के मुख्यमंत्री भजनलाल शर्मा और उप मुख्यमंत्री दिया कुमारी सहित कई दिग्गज नेता पार्टी प्रत्याशियों को जिताने के लिए ताकत झोंक रहे हैं। दूसरी तरफ कांग्रेस के पूर्व मुख्यमंत्री अशोक गहलोत, पूर्व डिप्टी सीएम सचिन पायलट, पीसीसी अध्यक्ष गोविंद सिंह डोटासरा और दिग्गज नेताओं की सभा के बाद कई विधायकों ने विधानसभा में अपने प्रत्याशी रूपेंद्र सिंह रूबी कुन्नूर को जीत दिलाने के लिए डेरा जमा रखा है।